तो जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel dj sir classes पर। और हम लोग workshop calculation and science वाले पोर्शन में से साइंस पोर्शन के कुछ आपके जो टॉपिक है यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। अभी आप देखना डब्ल्यूसी जो है रेलवे के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और डब्ल्यूसी के अंदर आपके जो साइंस वाला पोर्शन है उससे ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो जितने भी रेलवे के एस्पिरेंट्स हैं उन लोगों के लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, है ना। अब देखो जो आपके आ, मैं workshop calculation and science में शुरुआती बात करूं तो शुरुआती में आपके पास मैथमेटिक्स होता है। मैथमेटिक्स में आपके क्या क्या चैप्टर आ रहा है, वहाँ पे सिंप्लीफिकेशन आ रहा है, फ्रैक्शन आ रहा है, परसेंटेज आ रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस आ रहा है, रेशो आ रहा है, इसके अलावा आपके पास मेंसुरेशन आ रहा है, ट्रिग्नोमेट्री आ रहा है, लॉगरिथम आ रहा है, ग्राफ आ रहा है। ठीक है, ये आपके शायद दस चैप्टर हो गए होंगे, आठ नौ दस चैप्टर हो गए होंगे। ये आपका कंप्लीट खत्म मामला यहाँ पर, है ना। इस जगह पर आपके कैलकुलेशन हो गया आपका, है ना। इसके बाद आता है साइंस। पीछे जो आपके ग्यारह नंबर से है वो साइंस चालू हो जाती है। ठीक है, तो उस साइंस में से टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा और साथ में न्यूमेरिकल भी करवाने वाला हूं, और वो आपने एग्जाम हॉल में करके जानी, जरूर जरूर करके जानी, ठीक है ना। अभी जो है हम लोग ज्यादा समय नहीं लगाते हैं और फटाफट आपके स्टार्ट करते हैं चैप्टर। और आज जो चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं ना, वो चैप्टर है आपके पास लीवर उत्तोलक। लीवर उत्तोलक, मिनट जरा, चलो तो आपके पास क्या है, उत्तोलक। उत्तोलक आपके पास क्या है, लीवर। अब आप देखना उत्तोलक और लीवर में सबसे पहले हम लोग जो बातें करेंगे ना, सबसे पहले बात करेंगे ये आपके पास। अब देखना जीएस के अंदर क्या होता है, जीएस में नॉर्मली आपने थ्योरी पढ़ी है, बात खत्म, है ना। लेकिन यहाँ पर थ्योरी से काम नहीं चलता था। अगर आप आपके पास क्या टेक्निकल के अंदर पढ़कर आए हो और इस बुक को पढ़कर आए हो तो उसके पीछे बाकायदा इसके क्वेश्चन होते थे।
न्यूमेरिकल होते थे, वो करना बहुत ज़रूरी होता था और वो न्यूमेरिकल लगाने के बाद ही चैप्टर पढ़ा पढ़ाया माना जाता था और वहाँ से सवाल आते थे। ट्रेड सिलेबस में ये वाला सिलेबस भी इंक्लूड है और हम मना नहीं कर सकते कि अगर मान लो यहाँ से कोई क्वेश्चन आया तो फिर आप बोलोगे साहब ये आउट ऑफ सिलेबस है। नहीं, ये आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, ये आपके ट्रेड सिलेबस के ट्रे, ट्रेड सिलेबस के अंतर्गत ही आता है। तो टेक्नीशियन और लोको पायलट के बच्चे जो है अलर्ट हो जाओ, है ना, ये आपने पढ़कर जाना ही जाना है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारा आपके पास क्या है, आघूर्ण क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं आघूर्ण क्या होता है, ना, मोमेंट क्या होता है। अभी आप देखना आघूर्ण मोमेंट के बारे में बात करते हैं। आघूर्ण बेसिकली है क्या, बेसिकली है क्या, आप देखना ये कोई बिंदु है और इस बिंदु को मैं आपके बोलता हूं कि दृढ़ बिंदु है, बिंदु को आप हिला नहीं सकते, है ना। ये आपके पास जो है वो आपका दृढ़ बिंदु है, ये मैंने मान लिया, है ना, दृढ़ बिंदु मान लो, दृढ़ अक्ष मान लो, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां से यहां से स्मॉल आर डिस्टेंस, ये आपके पास स्मॉल आर डिस्टेंस, यहां पर क्या कर रहा हूं, मैं एक बल लगा रहा हूं, यहां पर मैं एक बल लगा रहा हूं और ये रेस्पेक्टिवली इस बल की क्रिया रेखा है, इस बल की क्रिया रेखा है, है ना। बल लगा रहे हैं अपन, ठीक है ना, ये लगा रहे हैं आपके पास F, ठीक है, ये बल लगा रहे हैं F, clear. और अगर यहाँ जो बिंदु है वो इसके साथ रिगिडली कनेक्टेड है तो ये इसके आसपास इसके कारण घूमना चालू कर, यस और नो। मैं आपको एक समझाता हूँ कि मैंने क्या किया, ये मेरा वो दृढ़ अक्ष है जो इधर उधर हिलेगा नहीं, है ना, और यहाँ पे मैंने एक धागा बांधा और यहाँ एक पत्थर लगा दिया, ठीक है। और अब मैं इसको ऐसे घुमा, तो एक जगह पर है और पत्थर इसके चारों तरफ घूम रहा है, यस और नो, है ना। तो आपके पास क्या है, यहाँ पर ये जो आर है ये बेसिकली बल की क्रिया रेखा और दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत दूरी है ना, बल की क्रिया रेखा और दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत दूरी है। कभी देखो हम आपके मोमेंट, हम आपके आघूर्ण को क्या बोल सकते हैं कि किसी दृढ़ बिंदु, है ना, और दृढ़ बिंदु से स्मॉल are दूरी पर स्थित बिंदु पर आरोपित बल, है ना, और बल की क्रिया रेखा, है ना, बल बल की क्रिया रेखा की दृढ़ आपके पास बिंदु से लंबवत दूरी का गुणनफल जो है वो क्या कहलाता है, आघूर्ण कहलाता है। क्या कहलाता है आपके, आघूर्ण कहलाता है, मोमेंट कहलाता है, ठीक है ना। तो ये आपके पास आघूर्ण होगा। तो आघूर्ण जो है इसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा आपके पास किससे, जैसे मान लो यहाँ बात करते हैं अपन आघूर्ण, आघूर्ण मोमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं हम टो से, और टो जो होता है वो होता है एफ इंटू are. तो आपके पास क्या होता है, एफ इंटू are. तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि दृढ़ बिंदु, दृढ़ बिंदु दृढ़ बिंदु स्लैश दृढ़ अक्ष शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। हम एक शब्द और इस्तेमाल कर सकते हैं, दृढ़ दृढ़ अक्ष, दृढ़ अक्ष, है ना, से स्मॉल आर दूरी, स्मॉल आर दूरी, तो दृढ़ बिंदु स्लैश दृढ़ अक्ष से स्मॉल आर दूरी पर स्थित पर स्थित बिंदु स्थित बिंदु पर पर आरोपित बल, आरोपित आरोपित बल स्थित बिंदु, आपके पास क्या है, आर दूरी पर स्थित बिंदु पर आरोपित बल, है ना, तथा अब देखो आरोपित बल हो गया, अब आरोपित बल के रेस्पेक्ट में आरोपित बल तथा बल की क्रिया रेखा, बल की क्रिया रेखा, क्रिया रेखा, बल की क्रिया रेखा, है ना, तथा दृढ़ दृढ़ बिंदु के बीच की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी का गुणनफल, लंबवत दूरी का गुणनफल आघूर्ण कहलाता है ना। लंबवत दूरी उतार रहे हो ना आप लोग, लंबवत दूरी का गुणनफल आघूर्ण, आघूर्ण मोमेंट कहलाता है, कहलाता है, ठीक है ना। अभी आपको क्या है, आघूर्ण का डेफिनेशन क्लियर हो गया होगा कि यार आघूर्ण बेसिकली होता क्या है। आपने क्या बोला कि किसी भी दृढ़ बिंदु या दृढ़ अक्ष से स्मॉल आर दूरी पर स्थित P, नाम दे दो उसको, बिंदु P पर यदि आप कोई बल लगाते हो तो बल और उस बल की क्रिया रेखा की उस दृढ़ अक्ष से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगा, उन दोनों का गुणनफल क्या कहलाएगा, उन दोनों का गुणनफल जो है वो आपके आघूर्ण कहलाएगा, मोमेंट कहलाएगा। बात समझ में आ गई? बोले गुरुजी अभी भी समझ में नहीं आई हमारे तो, है ना। बात कोई ऐसी हो जो बिल्कुल खटाक से समझ में आ जाए, है ना, फटाफट दिमाग में बैठ जाए। तो आप देखो, आप यूं समझ सकते हो कि जो आघूर्ण है वह कारक है जो किसी वस्तु को दृढ़ अक्ष के परितः घूमने के लिए आपके क्या है, बाध्य करता है, है ना। घूमने के लिए क्या करता है, बाध्य करता है। इसका मतलब देखो, किसी वस्तु के विस्थापन में परिवर्तित करने वाला कारक बल था, यस और नो।
किसी वस्तु की आपके अवस्था परिवर्तन में सहायक जो कारक था वो क्या था? बल था। लेकिन किसी वस्तु को घूर्णन करने के लिए आपके बाध्य करने वाला जो कारक है वो क्या है? आघूर्ण। बात समझ में आ गया? तो वह कारक जिससे कोई वस्तु किसी दृढ़ अक्ष के परितः घूर्णन प्रारंभ कर देती है, है ना, वो कारक क्या कहलाता है? आघूर्ण कहलाता है। तो रीजन क्या कहलाता है? आपके आघूर्ण कहलाता है। बात समझ में आ गई आघूर्ण के बारे में, क्लियर? तो ये दूसरी डेफिनेशन है मेरी आघूर्ण से रिलेटेड, है ना। दूसरी आपके पास डेफिनेशन आघूर्ण से रिलेटेड। चलो अभी हम सेकंड डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। ये चीज तो समझ में होगी, आगे होगी, है ना। अभी फॉर्मूला पे चलेंगे अपन, अभी फिलहाल तो डेफिनेशन क्लियर करते हैं, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं। या दूसरे शब्दों में मैं एक बात और बोल सकता हूं कि वह कारक, वह कारक, वह कारक, कारक जो किसी वस्तु को, वह कारक जो किसी वस्तु को दृढ़ अक्ष, दृढ़ अक्ष के परितः, दृढ़ अक्ष के परितः घूर्णन में सहायक होता है, घूर्णन में सहायक, सहायक होता है, होता है, है ना। तो वह कारक जो किसी वस्तु को दृढ़ अक्ष के परितः घूर्णन में सहायक होता है आपके आघूर्ण कहलाता है, आघूर्ण, है ना, मोमेंट कहलाता, कहलाता है। यहां तक चीजें क्लियर है आपको? सेकंड डेफिनेशन भी समझ में आ गई होगी कि हाँ यार आघूर्ण बेसिकली क्या एक रीजन है, रिवॉल्विंग आपके पास क्या है, मोशन देता है, है ना। बल वह रीजन है जो आपके ऐसे लीनियर मोशन देता है, है ना। तो अभी आपके पास क्या आघूर्ण के से आपकी दूसरी परिभाषा भी क्लियर होगी होगी। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है आप लोगों के दिमाग में। अभी आगे बढ़े। अभी आपने बोला कि आपके प्रतीक, अगर मैं बोलूं आघूर्ण, आघूर्ण का प्रतीक क्या होता है, तो आघूर्ण का प्रतीक आपके टो होता है। क्या होता है आपके पास? टो होता है। तो हम बोलेंगे आघूर्ण का प्रतीक जो है वो टो है। यहां से हम क्या बात करेंगे, आघूर्ण, आघूर्ण का प्रतीक, आघूर्ण का प्रतीक ये आपके पास क्या ये है टो, इसको बोलते हैं हम टी एच ओ, टो। तो आघूर्ण का प्रतीक आपके टो होता है, टो होता है। तो लो साहब आपको सिंबल भी पता लग गया कि आघूर्ण का प्रतीक क्या होता है, टो होता है। अब आघूर्ण का प्रतीक आपके टो होता है तो टो का फॉर्मूला क्या होता है? तो अगर हम बात करें टो, तो टो इज इक्वल टू, आपने क्या बोला था अभी, अभी आपने बोला आरोपित बल, है ना। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, आरोपित आरोपित ये आपके पास क्या है, बल। और आपको क्या करना है, बोले आरोपित बल को क्या है आपके बल की क्रिया रेखा और दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत दूरी, है ना। तो ये क्या है आपके पास, बल की क्रिया रेखा, बल की क्रिया रेखा, है ना, व दृढ़ दृढ़ अक्ष के बीच लांबिक दूरी, लांबिक लांबिक दूरी, ये आपके पास क्या हो जाएगी, लांबिक दूरी हो जाएगी। क्लियर। ये आपके पास क्या होगा, टो होगा। अच्छा छोटे शब्दों में लिखो अभी तो बड़ा डरावने शब्द हो गए, तो थोड़े से छोटे शब्दों में लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा, टो जो है वो हो जाएगा एफ इंटू आर, टो जो है वो हो जाएगा एफ इंटू आर. क्लियर है बात यहाँ तक, है ना। ये टो का फॉर्मूला आपके पास आ गया कि टो is what, to जो है वो एफ इंटू आर है। तो क्या है आपका, एफ इंटू आर है। अब आप देखना यहाँ पर हम बात को समझते हैं। अगर आपने आरोपित बल जो लगाया है वो किलोग्राम में लगाया है, है ना, और ये आपके पास क्या है, किलोग्राम में लगाया है, और उसके परिणाम स्वरूप वो जो लांबिक डिस्टेंस पे लगाया है आपके पास, आपके पास मीटर में लगाई है, ये आपके पास क्या होगा, किलोग्राम मीटर, है ना। अच्छा एक यूनिट ये हो सकती है, और देखो ये जरूरी थोड़ी हो सकता है किलोग्राम में लगाएं, हम हो सकता है कि हम लगाएंगे आपके पास आ, आपके पाउंड में, हम लगाएंगे आपके पास किसमें, पाउंड में। तो ये आपके पास क्या है, पाउंड, और डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा भैया फिट में, है ना, हो जाएगा आपके पास फिट में। और भी हो सकता है, होने में तो बहुत सारी बातें हो सकती है यार, है ना। तो और क्या बातें हो सकती है, बोले गुरुजी एक बात और हो सकती है, आप ध्यान से सोचो, ध्यान से अगर मैं सोचूंगा, एक बात आपके पास क्या और हो सकती है, ये मैं फॉर्मूला थोड़ा साइड में कर रहा हूँ इधर की, हाँ। तो आप देखो टो इज इक्वल टू आपके एफ इंटू आर हो गया, इसके अलावा किलोग्राम मीटर हो गया, ये दूसरा दूसरा आपके पास यूनिट है ना। इसके बाद हो सकता है कि ये ग्राम में हो, ग्राम में हो, और जो आपके डिस्प्लेसमेंट आया है, है ना, जो डिस्टेंस आया है, जो दूरी आई है लांबिक दूरी, वो आपके सेमी में हो। ये हो सकती कि नहीं हो सकती? बोले हाँ गुरुजी हो सकती है, पक्का पक्का हो सकती है। फिर तीसरी सिचुएशन ये बन सकती है। इसके अलावा एक सिचुएशन और बन सकती है कि अगर बल न्यूटन में दिया होता तो दूरी जो है वो मीटर में दी हुई होती, फिर आपके पास क्या है, न्यूटन मीटर बन जाता, फिर आपके पास क्या बन जाता, न्यूटन मीटर बन जाता। क्लियर है? यहाँ पर आपके पास जो बल लगाया है वो बल न्यूटन में है, और जो आपके पास क्या है, लांबिक दूरी है, मतलब बल की क्रिया रेखा की उस दृढ़ अक्ष से जो लंबवत दूरी है वो आपके मीटर में है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगी, एक आपके क्या जाएगा। बोलो ये सब हो सकता है कि नहीं हो सकता, है ना। ये इकाइयां हैं भाई साहब इसकी। क्लियर? ये क्या है, आपकी इकाइयां हैं। एक बात बताओ यार, जब तुम लोगों ने स्कूल में पास होने के लिए पढ़ा था, आप याद करो यार, कक्षा दस का पेपर।
कक्षा दस बोर्ड थी, बड़ा जोश होता है शुरू शुरू में बोर्ड देने का, मतलब बोर्ड है बोर्ड है बोर्ड है, सबके मुंह से सुनते हैं, बड़ा डर भी होता है, है ना। और आप बताओ यार, बोर्ड एग्जाम के प्रिपरेशन में आपने कोई कमी छोड़ी थी क्या? कोई कमी नहीं छोड़ी ना, ना घर वालों ने कमी छोड़ी, ना आपने छोड़ी, ना स्कूल वालों ने छोड़ी, सबने आपके पास क्या बिल्कुल अपना सौ प्रतिशत लगा दिया था ना, और कितने गंभीर थे वे सारे के सारे। हम्म? चलो ठीक है, अब आप बोर्ड एग्जाम में पास भी हो गए, हो गए पास। अब आप यहाँ बैठे हुए, क्या मिला? बोले बोर्ड एग्जाम की मार्कशीट सर। और फिर हम एक आपके ऐसी जगह पे खड़े हुए जहां हमें फिर सिद्ध करना है, अपने आप को फिर सिद्ध करना है। लेकिन अगर यहाँ पर तुम पास हुए तो तुम्हें मिलेगा गवर्नमेंट जॉब, समझ रहे हो बात को। और गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ ये जो टीका लगेगा ये डेढ़ से दो करोड़ का टीका होगा। मतलब अगर नौकरी लग गई जो सैलरी मिलेगी वो टोटल जोड़ने ना ग्रेजुएटी अमाउंट के साथ, तो आपका जो ग्रेजुएटी अमाउंट है उसको जोड़ोगे और सैलरी जोड़ोगे, पूरे आपके पास क्या जितने भी पे स्केल लगते हैं उनके साथ जोड़ोगे तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ यार गेम डेढ़ से दो करोड़ का गेम है हमारा ये। तो आप बताओ डेढ़ से दो करोड़ का टीका भी लग जाएगा, है ना। समाज में मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी वो अलग। तो आप बताओ इसके लिए कोई कमी छोड़नी चाहिए क्या हमें? किसी भी तरीके की कोई कमी छोड़नी चाहिए क्या? अभी नहीं छोड़नी चाहिए ना, आपको पूरी ताकत झोंक देनी चाहिए। कि आप देखो जब दसवीं बोर्ड में आपको मिला कुछ भी नहीं, है ना, परसेंटेज मिली, फिर बाद में आपने दोबारा अपने आप को डिफाइन किया हर जगह पर, फिर वापस पढ़े आप, है ना। लेकिन यहाँ के बाद जो है फिर दोबारा आपको डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अप्रूव्ड हो जाओगे यार गवर्नमेंट जॉब सेलेक्टेड है तो होशियार तो होगा ही होगा, फिर आपकी होशियारी पे कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाएगा। तो इसका मतलब अब जो है ना, अभी हमें और ज्यादा मेहनत करनी है, है ना। इसीलिए हर चीज को बहुत बारीक से देखना, बहुत बारीक से समझना, उस पर छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करना, उसके न्यूमेरिकल लगाना, ये सब बहुत जरूरी है, ठीक है ना। तो कोई कमी नहीं होनी चाहिए यार, हमारे सिलेक्शन हमारी कमी के कारण नहीं रुकना चाहिए। तो अभी आप देखना यहाँ पर अगर हम बात करें, इस जगह पे बात करें, तो ये बेसिकली जो यूनिट होती है ये होती है मीट्रिक प्रणाली में, होती है आपके मीट्रिक प्रणाली में। ये यूनिट जो है ये आपके पास है मीट्रिक प्रणाली, ये आपके पास किसमें है? मीट्रिक प्रणाली में। हम एमके सिस्टम बोलते हैं ना, वो एमके सिस्टम हमारी मीट्रिक प्रणाली है, एमके सिस्टम है, जिसको कि हम कहते हैं एमकेएस प्रणाली, एमकेएस प्रणाली है ये आपके पास, केस प्रणाली है ये, है ना। और मीट्रिक प्रणाली और एमकेएस प्रणाली मैंने कर दिया, मीट्रिक प्रणाली और एमकेएस प्रणाली, क्लियर। ये जो दिख रही है ना, ये ये वाला सिस्टम पता है कौन सा है? ये सिस्टम आपके पास है ब्रिटिश प्रणाली। कौन सी ये आपके? ब्रिटिश प्रणाली, ब्रिटिश है ये आपके पास, ब्रिटिश ब्रिटिश प्रणाली है हम। तो अगर आपसे पूछता है क्या बताइए ब्रिटिश प्रणाली में जो है इसका यूनिट क्या है, तो ब्रिटिश प्रणाली में जो जो यूनिट है वो ये वाला ब्रिटिश। अगर हम बात करते हैं कि आप बताइए ये किस में है, तो आप बताओगे ये जो आपके पास यूनिट हमने मेंशन किया है ये सीजीएस प्रणाली में है। सीजीएस प्रणाली बोले तो बोले आपके तो ये जो एफ ई एस प्रणाली भी बोलते हैं, है ना, इसको हम एफपीएस प्रणाली भी। और अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपके पास फ्रेंच सिस्टम। कौन सा होता है ये? फ्रेंच सिस्टम, फ्रांसीसी प्रणाली। ये आपके पास जो है ये फ्रांसीसी फ्रांसीसी प्रणाली है, ठीक है, जिसको कि आप बोलते थे सी सी जी एस, सी जी एस प्रणाली, सी जी एस प्रणाली है ये आपकी, क्लियर। और इसके बाद ये जो है ये आपके पास क्या है, ये आपके पास है एसआई सिस्टम, है ना, ये है एसआई सिस्टम, सिस्टम ऑफ आपके इंटरनेशनल यूनिट जो है, तो इसे हम बोलेंगे एसआई प्रणाली। ये आपके पास एसआई प्रणाली है, क्लियर। तो अभी आपके पास क्लियर हो गया, ऊपर फॉर्मूला आपके पास आ चुका है, इसके अलावा अलग अलग यूनिट आ चुकी है, ये आपके एसआई प्रणाली में न्यूटन मीटर होगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं अपन, आगे बात करते हैं, यहाँ तक उतार लेना आपने। हाँ, अब आप देखना आपसे जो क्वेश्चन पूछता है ना, वो आपसे पूछता है कि बताइए आघूर्ण की इकाई क्या होती है, तो आघूर्ण की इकाई आप क्या बोलते हो, न्यूटन, है ना। क्वेश्चन पूछता है आपसे कि क्या आप आपके तीन न्यूटन मीटर को जूल में परिवर्तित कर सकते हो, है ना, क्या आप तीन न्यूटन मीटर को जूल में प्रदर्शित कर सकते हो, क्या तेरह आपके पास क्या है जूल को न्यूटन मीटर में प्रदर्शित कर सकते हो। तो मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं आपके लिए यहाँ पर कि आपके पास पहला क्वेश्चन है कि तीन आपके न्यूटन मीटर को जूल में बदलें, जूल में बदलें, जूल में बदलें, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन आपके पास जो है क्वेश्चन नंबर दो, वो आपसे बोल रहा है कि तेरह जूल को आपके न्यूटन न्यूटन मीटर में परिवर्तित परिवर्तित करो, है ना। ये आपका क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन तो क्या है कि तीन न्यूटन मीटर को जूल में बदलो, और दूसरा है तेरह जूल को न्यूटन मीटर में परिवर्तित करो, क्लियर। अगर आप ट्राई करना चाह रहे हो तो ट्राई करो, नहीं करना चाह रहे हो तो फिर मैं करता हूं ट्राई। करोगे? दस सेकंड में जवाब देना है। नहीं करोगे ना? चलो ठीक है, नहीं करेंगे बोले सर, दस सेकंड के अंदर नहीं करेंगे। अगर आप थोड़ा ज्यादा समय दे दो तो फिर सोचते हैं करने का। अच्छा मेरी बात सुनो, आरोपित बल और बल की दिशा में विस्थापन का गुणनफल कार्य कहलाता है और कार्य की एसआई इकाई जूल होती है। यस और नो? वेरी गुड। दोबारा बोल रहा हूँ, आरोपित बल और बल की क्रिया रेखा में विस्थापन का गुणनफल जो है वो कार्य कहलाता है और कार्य की एसआई इकाई जूल होती है। तो अगर मैं बोलूं तो आरोपित बल क्या होगा न्यूटन में, विस्थापन क्या होगा? मीटर में। तो वहां पर न्यूटन इंटू मीटर बराबर आपके पास क्या है, एक जूल होगा कि नहीं होगा? यस और नो? हाँ गुरुजी, यस यस यस, ये है, है ना। तो इसका मतलब क्या है, हम क्या बोल सकते हैं? बोले सर परेशान होने वाली बातें हैं, ये क्वेश्चन तो क्या है जस्ट परेशान करने है ना। आप देखो कि एक न्यूटन मीटर जो है वो आपके एक जूल के बराबर है। एक न्यूटन मीटर जो है वो एक जूल के बराबर है, है ना। तो इसका मतलब देखना, ये दोनों क्वेश्चन जो है वो केवल आपको इरिटेट करने के लिए बनाए गए हैं, और हाँ ये क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं, ठीक है। तो अभी आप देखना, यहां पर हम बात करेंगे, उत्तर आएगा तीन जूल, ठीक है। और यहां पर आपके पास क्या होगा, तेरह न्यूटन ये रेस्पेक्टिवली हमारा आंसर होगा, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, आंसर होगा। बात समझ में आ गई, यहाँ तक चीज क्लियर हो गई होगी। तो मोमेंट क्या होता है, मोमेंट की यूनिट क्या होती है, यूनिट के रिलेशन पर क्या बात करेगा, इसके अलावा आपके फॉर्मूला क्या होगा, ये समझ में आना। अच्छा आप देखो ऊपर जो आपने आघूर्ण को परिभाषित किया है, इसे हम क्या है, प्रथम आघूर्ण भी बोलते हैं। इसे हम क्या बोलेंगे, वस्तु पर आरोपित प्रथम आघूर्ण के रूप में भी परिभाषित किया जाता है। अब जैसे ही हमने वस्तु पर आरोपित प्रथम आघूर्ण की बात करी, वैसे ही वस्तु पर आरोपित द्वितीय आघूर्ण टो डैश के ऊपर भी बात करनी पड़ेगी, है ना। कि सेकेंड टॉर्क का मतलब क्या होता है, सेकेंड टॉर्क क्या होता है। बोलो यार, तुम फिजिक्स पढ़कर आए हुए हो, फर्स्ट टॉर्क is what और सेकंड टॉर्क is what. Physics तो पढ़ ली ना तुमने, अभी तुम्हें तो कह रहे थे फिजिक्स कंप्लीट हो चुकी है, है ना, बायोलॉजी चल रही है, तो बायोलॉजी भी चल रही है, तो फिजिक्स में तुमने जो पढ़ा है ना वहीं से पूछ रहा हूँ। टॉर्क पढ़ लिया? हाँ तो बताओ फर्स्ट टॉर्क और सेकंड टॉर्क। बोले फर्स्ट टॉर्क तो यही था, बोले सेकंड टॉर्क क्या था? चलो ठीक है, है ना, यहाँ तक काफी है यार, है ना। इसको अब यहाँ रोक लेते हैं, अगला पेज लेते हैं, ज्यादा हो जाएगा। यहाँ तक चीज क्लियर है। इसके बाद देखना आप एक नोट लगा देना। इसके बाद क्या करना है, आपने एक नोट लगा देना, उसी वही टॉपिक चल रहा है, टॉपिक नहीं बदल रहा हूं मैं, नोट लगा देना। अब आप देखो, आपको क्या पता होना चाहिए कि बेसिकली आपके पास जो ये आपने आघूर्ण लिखा है, इससे आपके पास क्या है, पिंड स्लैश वस्तु पर आपके पास प्रथम आघूर्ण के रूप में भी परिभाषित किया जाता है। तो हम क्या बोल सकते हैं, इसे, इसे वस्तु स्लैश पिंड, है ना, पर प्रथम आघूर्ण, प्रथम आघूर्ण आघूर्ण भी कहते हैं, प्रथम आघूर्ण भी कहते कहते हैं। बात समझ में आ गई? ये आपके पास क्या है, फर्स्ट टॉर्क है। तो जो प्रथम आघूर्ण है उसके नीचे मैंने अंडरलाइन मार दिया। अब आपको पता होना चाहिए द्वितीय आघूर्ण बेसिकली होगा क्या। ये पहला पॉइंट मैंने ये लिखा, दूसरे पॉइंट पर हम बात करने वाले हैं। ये पहला पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट। अब देना आपके द्वितीय आघूर्ण बेसिकली होता क्या है कि प्रथम आघूर्ण और लांबिक दूरी का गुणनफल जो है वो आपके द्वितीय आघूर्ण के रूप में परिभाषित किया जाता है। दोबारा बोल रहा हूं कि अगर मैं फर्स्ट टॉर्क को दोबारा आपके पास क्या है बल की क्रिया रेखा और दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत दूरी से गुणा कर दूं तो मुझे सेकेंड टॉर्क प्राप्त होगा, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि प्रथम आघूर्ण प्रथम आघूर्ण प्रथम आघूर्ण तथा प्रथम आघूर्ण तथा बल की क्रिया रेखा बल की क्रिया रेखा तथा दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत दूरी तथा दृढ़ अक्ष के बीच की लंबवत लंबवत दूरी का गुणनफल गुणनफल लंबवत दूरी का गुणनफल क्या कहलाता है, द्वितीय आघूर्ण कहलाता है। द्वितीय आघूर्ण द्वितीय आघूर्ण कहलाता है कहलाता है। तो अभी आपके पास क्या है, जो सेकेंड टॉर्क है इसको हम क्या बोल सकते हैं, टो डैश। और टो डैश बेसिकली आपके पास क्या है, tau into small R, tau into small R. बोलो यस और नो, ठीक है ना। आपके यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसकी इकाई जो होगी वो होगी न्यूटन मीटर स्क्वायर। क्या होगी इसकी यूनिट, न्यूटन मीटर स्क्वायर, है ना। तो टॉर्क जो है उसका यूनिट क्या हो जाएगा, उसका यूनिट होगा न्यूटन मीटर। टॉर्क आपके पास क्या है, डैश, मतलब सेकेंड टॉर्क जो है उसका यूनिट हो जाएगा आपके पास न्यूटन मीटर स्क्वायर, है ना। ये ध्यान रखना, कई बार पता है क्या होता है, वो सेकेंड टॉर्क पे आपको गच्चे देता हुआ नजर आता है, है ना। आप पढ़कर गए हो टॉर्क, टॉर्क डबल में पता है तो ठीक है, पता है ना। चलो इस क्वेश्चन को जवाब दो। प्रथम आघूर्ण और आपके द्वितीय आघूर्ण का अनुपात प्रदर्शित करता है, या फिर आपसे कहता है कि द्वितीय आघूर्ण और प्रथम आघूर्ण का अनुपात प्रदर्शित करता है। तो मुझे फटाफट बता दो कि प्रथम आघूर्ण और द्वितीय आघूर्ण का अनुपात निम्न में से किसको प्रदर्शित, हा? नहीं, अरे कैसी बातें कर रहे हो? प्रथम आघूर्ण और द्वितीय आघूर्ण का अनुपात वन अपॉन आर को प्रदर्शित करता है ना। आप बताओ, ये क्वेश्चन यहीं से पूछा है, और अगर आप ये फॉर्मूला पढ़ के गए हो और इस फॉर्मूला के ऊपर आपने थोड़ी सी भी बात की है, थोड़ी सी देर भी रुके हो यहाँ पे, तो इस प्रश्न का जवाब देना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। और वहां ये क्वेश्चन ऐसा लगता है कि अरे राम क्या पूछा, टॉर्क आता था लेकिन टॉर्क से क्वेश्चन नहीं है ना। तो आप देखो यहाँ पर अगर मैं बात करूं इस जगह पर, तो क्या मैं ये नहीं कह सकता, आप देखो मैं ये नहीं कह सकता कि आपके tau dash divided by tau, अब टो डैश है क्या? टो डैश आपके पास है द्वितीय आघूर्ण, टो डैश आपके पास क्या है? द्वितीय आघूर्ण, ये द्वितीय आघूर्ण, द्वितीय आघूर्ण, और ये आपके पास क्या है? ये आपके पास है प्रथम आघूर्ण, प्रथम आघूर्ण। आप बताओ इन दोनों का अनुपात आप निकालोगे टो डैश और टो, तो इसका वैल्यू आपके पास क्या होगा? Small are. अगर मैं चार ऑप्शन देता हूं, एक स्मॉल are, एक बटा आर और जीरो, या कुछ कह नहीं सकते, नन ऑफ these, तो आप कहाँ चले जाओगे? स्मॉल are की तरफ। लेकिन जाओगे कब? जब इस आर्टिकल को यहां तक पढ़ते हुए पढ़ते हुए आए हो आप, है ना, तो ये चीज हो जाएगी। लेकिन अगर मैं इसका रेसिप्रोकल कर दूं, इसका उल्टा कर दूं, है ना, तो आप देखो अगर मैं लिखता हूं कि tau divided by tau dash, तो क्या हो जाएगा? टो क्या है मेरे पास? प्रथम आघूर्ण, प्रथम आघूर्ण, और टो डैश मेरे पास क्या है? द्वितीय, द्वितीय आघूर्ण, ये द्वितीय आघूर्ण है। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा? वन अपॉन आर हो जाएगा। कई बार आपको क्या है, टिक लगवा, बात समझ में आ गई? तो या तो ये बन सकता है या फिर ये बन सकता है। सेकेंड टॉर्क की डेफिनेशन आपके हाथ में आ चुकी है, सेकेंड टॉर्क क्या होता है, यूनिट जो है वो भी आपके हाथ में आ चुकी है। ठीक है, आगे बढ़े, यहां तक चीजें क्लियर है? करो। चलो इसके बाद देखना आगे बातचीत करते हैं अपन। अब देखो अगर टॉर्क आपने पढ़ लिया है और टॉर्क से उसने क्वेश्चन बनाया है ना, और उसने सिंपल पूछा कि what is the dimension formula of second torque, what is the dimension formula of torque, what is the dimension formula of moment, है ना, तो आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। यस और नो? यस बोलो, आप में से कौन बच्चा जवाब देगा? हाथ खड़ा करना क्यों?
अरे मोमेंट का डायमेंशन फॉर्मूला पूछा है या फिर सेकंड सेकंड टॉर्क का डायमेंशन फॉर्मूला पूछा है, दोनों में से कोई बता सकते हो। क्या होगा? साइन थीटा लग जाएगा बस। हाँ चलो अभी देखना, यहाँ पर हम बात करते हैं। या आर्टिकल पढ़ने के बाद आप कभी भी किसी से किसी से नहीं बोलोगे फिजिक्स, है ना, ऐसे कान पकड़ के बोलो नहीं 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 यार। और ये चीज मैं आपके सिलेबस से ही पढ़ाऊंगा, इससे ज्यादा ऊपर नहीं जाऊंगा, आपके लेवल से ऊपर नहीं जाऊंगा, जो आपके एग्जाम में है बस उसी पर बात करूंगा। मतलब जो आपके डीजीईटी के सिलेबस में डाला हुआ है, आप आईटीआई वाले बच्चों के लिए जो सिलेबस में उतना टेन प्लस टू लेवल पर तो और ज्यादा है, है ना, हम वो तो कवर ही नहीं कर रहे हैं, हम केवल और केवल क्या कर रहे हैं, आपका टेक्निकल ट्रेड में जो सिलेबस दे रखा है वो वो कवर कर रहे हैं बस। तो आप देखना यहाँ पर हम बात करते हैं एक और स्टार पॉइंट की, और स्टार पॉइंट की बात करते हैं। अब आप देखना अगर वो डायमेंशन फॉर्मूला पूछता है तो डायमेंशन फॉर्मूला बेसिकली आघूर्ण आप निकालना चाहते हो तो क्या है आपका आ, बल एफ इंटू आपके पास क्या है, हाँ क्या बोला, नहीं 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 यार, है ना। आप देखना ये आपके पास क्या आघूर्ण, तो आघूर्ण आप क्या कह रहे हो, आघूर्ण आप क्या कह रहे हो कि आपके F इंटू are है ना, F जो है वो है आपके पास क्या है, F आपका पास क्या है न्यूटन में, आप F जो है वो ma लिख सकते हैं अपन, F बराबर ma लिख सकते हैं, बोले हाँ सर F बराबर ma लिख सकते हैं। और ये आपके पास क्या हो गया R। अब आप देखना डायमेंशन फॉर्मूला बेसिकली होता है क्या है कि फंडामेंटल यूनिट जो होती है उनके प्रतीक चिन्हों की सहायता से व्यक्त जो सूत्र होते हैं उन्हें कहते हैं डायमेंशन फॉर्मूला। या और सीधी साधी बात करना चाहो ना तो बोले गुरुजी एम एल टी के अंदर जो सूत्र लिखते हैं ना एम एल टी में, उसे डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं। चार ऑप्शन में एम एल टी आएगा यहाँ पे, है ना। तो आप देखना ये आपके पास जो है यहाँ एम एल टी की अगर मैं बात करूं, एम एल और टी, यहाँ एम हमारे पास क्या होता है, मास होता है, और ये आपके पास क्या होती है, लेंथ होती है, और ये आपके रेस्पेक्टिवली टाइम होता है। ये आप बचपन में पढ़कर आए थे, यस और नो आए थे ना बचपन में, आपने पढ़ा होगा ऐसा कुछ। चलो तो अभी आपके पास क्या, ये क्या हो जाए मास, मास मेरा ये रहा एम वन, एक आपके मास नजर आ रहा है, वेरी गुड। अब देखो इसकी बात करते हैं, ये एक्सेलरेशन जो होता है ना वो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
होता है कि नहीं होता? एक्सेलरेशन होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक मीटर ये रहा और ये भैया जी भी मीटर ही लाएंगे। बताओ मीटर दो दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर? तो लेंथ आपको दो नजर आ रही है, ये लेंथ आपके पास क्या हो गई, दो। अब देखो यहाँ जो मीटर पर सेकंड स्क्वायर था उस सेकंड स्क्वायर को ऊपर लेके जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव, और यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, टी माइनस दो हो जाएगा, है ना। और ये रही आपकी क्या है, डायमेंशन फॉर्मूला। तो आपको याद करने की या रटने की कतई जरूरत नहीं थी। अगर आपको थोड़ा सा बनाना सिखाया हुआ है आपके टीचर ने और आपने अपने कमरे पे बैठ के दो चार बार भी बनाया हुआ है तो बिल्कुल भी याद रखने की जरूरत, मतलब ही नहीं आ रहा ना याद करने का। आएगा तो बना लेंगे, नहीं आया तो वाह, इसके रास्ते हम हमारे रास्ते, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, इसका डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है ना। ये आघूर्ण का डायमेंशन फॉर्मूला है, आघूर्ण बोल सकते हो और मोमेंट बोल सकते हो, मोमेंट और आपके पास क्या है, टॉर्क। अच्छा, अगर मैं बोलता हूँ द्वितीय आघूर्ण का डायमेंशन फॉर्मूला, तो द्वितीय आघूर्ण का डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा? हाँ, आपके पास क्या, अगर मैं आपसे बोलता हूँ द्वितीय आघूर्ण, द्वितीय आघूर्ण, तो आपके द्वितीय आघूर्ण का, द्वितीय आघूर्ण का डायमेंशन फॉर्मूला, बोले द्वितीय आघूर्ण के डायमेंशन फॉर्मूला में सर एक आर और आता है, तो का डायमेंशन फॉर्मूला के साथ आर एक और आ जाता है। तो यहाँ पर जो लेंथ है वो तीन हो जाएगी, बाकी तो सेम ही रहेगा। तो ये आपके पास एम वन एल थ्री और टी माइनस आपके पास टू का डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा, है ना। चलो, हाँ हाँ हाँ, विमा, विमा, विमा मतलब विमीय सूत्र हो गया यहाँ तक, क्लियर है बात यहाँ तक। तो ये आपके पास क्या हो गया, मैंने आपको आघूर्ण बताया क्या होता है। आघूर्ण के बाद आपके क्या है, आघूर्ण की यूनिट पर मैंने चर्चा की आपके साथ, यूनिट कन्वर्जन पे बात किया, फर्स्ट टॉर्क और आपके पास क्या है सेकंड टॉर्क, इनके डायमेंशन फॉर्मूला पर हमने बात की, ठीक है ना। तो ये एक टॉपिक आपका कंप्लीट हुआ है। इसके बाद हम बात करते हैं आपका, नहीं बस मुझे लगता है आज के लिए इतना काफी है ना। इसके बाद जो कल की क्लास में हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे आपके पास क्या है, बल युग्म के। तो कल की छुट्टी नहीं करना है ना, वरना परसों की क्लास आपको बहुत भारी पड़ने वाली। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करते हैं। तब तक आप भी अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और याद करिए। और अगर वीडियो में आखिरी तक बने हुए हो तो आपके चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। सो मच। जय हिंद, जय भारत।